News11 सच है तो दिखेगा।
नमस्कार, मैं रजनीश गुप्त आपका News11 Bharat में कोचिंग टाइम में आपका स्वागत करता हूं। और आज का हमारा चैप्टर होगा बैंकिंग एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए। जैसा कि मैं बैंकिंग एग्जामिनेशन के बारे में कुछ आपको इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं कि बैंकिंग एग्जामिनेशन में जो भी प्रश्न खासकर मैथमेटिक्स में पूछे जाते हैं उनको विदाउट पेन सॉल्व करने की एबिलिटी विद्यार्थियों में डेवलप होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि समय काफ़ी कम रहता है और कम से कम समय में आपको मैक्सिमम क्वेश्चन सोल्व करना है। इसी को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपको इसका NUMRICAL ABILITY का पहला चैप्टर रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ाने वाला हूँ। रेशियो एंड प्रोपोर्शन में विशेष बात ध्यान देने की ये है कि ये बेसिक चैप्टर है किसी भी ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन के लिए रिलेटेड टू मैथमेटिक्स और NUMRICAL ABILITY। तो डेफिनेटली जो हमारा रेशियो एंड प्रोपोर्शन चैप्टर है काफ़ी बेसिक चैप्टर होने वाला है आपका, विशेषकर ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन के लिए। मैं आप सभी विद्यार्थियों से ये कहना चाहूँगा कि आप इसे ध्यान से देखें, पूरे अटेंशन के साथ देखें। जो भी बातें मैं बताने जा रहा हूँ आपको वो आपके लिए लाभदायक साबित होंगी। हमारा पहला चैप्टर है रेशियो एंड प्रोपोर्शन। सबसे पहले हम रेशियो का डेफिनेशन जानेंगे। रेशियो का डेफिनेशन है किसी भी सिमिलर बहुत the relationship among the similar item in minimum terms, मतलब एक ही प्रकार के जो आइटम्स होते हैं उनको मिनिमम टर्म्स में दिखाया जाता है। जैसे एक क्वेश्चन है हमारे सामने, the ratio among the numbers 24, 18 and 12। 24, 18 and 12 के, के बीच रिलेशनशिप दिखाने के लिए रेशियो का इस्तेमाल किया गया है और इसे एक नंबर से डिवाइड किया गया है। वो नंबर है 6, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स टू जा ट्वेल्व। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि four is to three is to two relationship है नंबर्स 24, 18 और 12 के बीच। इसमें एक बात विशेष कर ध्यान देने की है जिसको हम लोग आने वाले क्वेश्चन में इस्तेमाल करेंगे।
सिक्स नंबर से ट्वेंटी फोर को, एटीन को और ट्वेल्व को हम लोगों ने डिवाइड किया है। अगर वापस जाना होगा तो डेफिनेटली सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स टू जा ट्वेल्व। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो आगे के प्रश्नों में आपको काफ़ी लाभदायक साबित होने वाला है। इसे विशेषकर आप ध्यान से नोटिस कीजिएगा, अटेंशन दीजिएगा। मैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल रहा हूँ। हमारा पहला प्रश्न है, तीस हज़ार रुपये को ए बी सी में one is to two is to three के अनुपात में बांटा जाता है, तो सी तथा ए के हिस्से के बीच का अंतर ज्ञात करें। प्रश्न को सोल्व करने से पहले मैं विद्यार्थियों को एक बात बोलना चाहूँगा। मैक्सिमम विद्यार्थी प्रश्न को एक फ्लो में पढ़ जाते हैं, जिससे प्रश्न का थीम उनके दिमाग में विद इन टाइम डेवलप नहीं हो पाता है। थीम को डेवलप करने के लिए ज़रूरी है कि क्वेश्चन को आसानी से पढ़ें, लाइन बाय लाइन पढ़ें, जब तक एक लाइन समझ में ना आए दूसरे लाइन में ना जाए। जैसे अगर मैं एक विद्यार्थी की तरह इस क्वेश्चन को पढ़ूं तो तीस हज़ार रुपये को ए बी सी में one is to two is to three के अनुपात में बांटा गया है। यहाँ पर तीस हज़ार रुपये है जिसे बांटना है ए बी और सी में। तो कैसे बांटना है? One is to two is to three के रेशियो में बांटना है। अब यहाँ पर one is to two is to three जो रेशियो दिया गया है, ये रिलेशनशिप है share of A, share of B and share of C के बीच का इन मिनिमम टर्म्स में। इसके सॉल्यूशन की ओर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक वर्बली पहले करके इसे दिखाता हूँ। यहाँ हम देखेंगे अगर तीनों का रेशियो का टोटल किया जाए तो ये सिक्स होता है और सिक्स लोएस्ट वैल्यू है टोटल रुपीज थर्टी थाउजेंड का। तो यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि जब सिक्स का वैल्यू थर्टी थाउजेंड है तो वन का वैल्यू फिर क्या होगा? तो डेफिनेटली सिक्स से थर्टी थाउजेंड फाइव थाउजेंड टाइम्स में डिवाइड होता है। सो ए का वैल्यू जब सिक्स के लिए फाइव थर्टी थाउजेंड तो वन के लिए फाइव थाउजेंड, टू के लिए थ्री थाउजेंड, थ्री के लिए फिफ्टीन थाउजेंड। इस प्रकार से हमारा तीनों का शेयर निकल गया। अगला सेंटेंस हम जाते हैं तो सी तथा ए के हिस्से के बीच का अंतर ज्ञात करें। अब इसको हम दो प्रकार से निकाल सकते हैं। विस्तार से निकालना है तो सी का हिस्सा हमारा फिफ्टीन थाउजेंड आया था, वन का हिस्सा फाइव थाउजेंड आया था, डिफरेंस will be ten thousand. अगर शॉर्टकट में निकालना है तो सी और ए के हिस्से के बीच का अंतर रेशियो में जो कि लोवेस्ट फॉर्म है three minus one equal to two, six equal to thirty thousand, therefore two equal to five thousand multiply two, ten thousand. We can see here solution in detail. आप यहाँ देख सकते हैं total rupees thirty thousand, the ratio of A and B and C is one is to two is to three.
The total ratio is 6. Now rupees 30,000 is 5,000 times of total ratio 6. Now in ratio C minus A is equal to 3 minus 1 is equal to 2. Answer will be 5000 multiply 2 is equal to 10,000. इस प्रकार से क्वेश्चंस को हम वर्बली कर सकते हैं और हमारा उद्देश्य ये होना चाहिए कि क्वेश्चन का लास्ट वर्ड आते आते हमारे पास आंसर आ जाना चाहिए। इसके लिए हमें क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ना है और प्रश्न में क्या दिया गया है और क्या पूछा गया है उसको ध्यान में रखते हुए स्पॉन्टेनियसली आपको आंसर देना है, खासकर बैंकिंग एग्जामिनेशन में। यहाँ मैं रेशियो को आपको एक महत्व बताना चाहता हूँ। रेशियो का बैंकिंग एग्जामिनेशन में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि ये बैकबोन है बैंकिंग एग्जामिनेशन के मैथ में पूछे जाने वाले प्रश्नों के लिए। तो इस पर सभी विद्यार्थियों को विशेष ध्यान देना चाहिए। और प्रैक्टिकल लाइफ में अगर इसे देखा जाए तो रेशियो का वैल्यू, रेशियो का इम्पोर्टेंस आप इस बात से लगा सकते हैं कि किसी भी बिजनेस में उस बिजनेस का पोटेंशियलिटी कितना है ये जानने के लिए रेशियो का इस्तेमाल किया जाता है। सपोज कोई इंसान है जो चार हज़ार रुपये लगाता है और एक हज़ार रुपये का उसे प्रॉफिट होता है, तो इसे अगर रेशियो के रूप में देखा जाए तो profit is to cost price one thousand is to four thousand means one is to four. तो यहाँ पर जो पोटेंशियलिटी होगा बिजनेस का one out of four means twenty five percent. लेकिन वहीं खुद कोई दूसरी ओर कोई दूसरा बिजनेसमैन अगर वो दस हज़ार रुपये लगाता है और तीन हज़ार रुपये कमाता है तो वहाँ उनका प्रॉफिट टू कॉस्ट रेशियो होगा three is to ten, it means three out of ten means thirty out of hundred, thirty percent. इस प्रकार से बिजनेस का पोटेंशियलिटी निकालने के लिए डे टू डे लाइफ में रेशियो का इस्तेमाल किया जाता है और हम लोग इसे इस प्रकार से डे टू डे लाइफ में हम लोग बहुत सारे एक्टिविटी ऐसा करते हैं जिनके, जिनमें रेशियो की एक्टिविटी चलता है, हम लोग इसको इस्तेमाल भी करते हैं, हमें पता नहीं चल पाता है। अब इसके साथ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलूँगा आपको। ध्यान रहे क्वेश्चंस को वर्बली बनाना है, पेन टच नहीं करना है। आपको बीच-बीच में जो प्रश्न आएंगे आपके मन में वो प्रश्न आप पूछ सकते हैं जो आपके टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है फ़ोन नंबर उस पर। तो दोस्तों आगे मैं दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ रहा हूँ। दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास, किसी राशि को ए, बी तथा सी में three is to four is to five के अनुपात में बांटा गया।
यदि सी तथा ए के बीच के हिस्से का अंतर छः सौ रुपया है, ए का हिस्सा बताएँ। यहाँ पहला सेंटेंस में साफ साफ दिखाई दे रहा है ए बी सी के शेयर का lowest form three is to four is to five है। और सेकेंड सेंटेंस में हमें दिखाई दे रहा है सी तथा ए के बीच के हिस्से का अंतर छः सौ रुपया है। वैल्यू हमें यहाँ पर मिल गया छः सौ रुपये, जो कि सी और ए के शेयर्स के बीच का डिफरेंस है। अब हम सी और ए के बीच के शेयर्स के बीच के डिफरेंस का लोएस्ट फॉर्म फाइंड आउट करेंगे। सी का शेयर है रेशियो में फाइव और ए का शेयर है रेशियो में थ्री, तो डिफरेंस टू होगा। तो difference two equal to difference six hundred, जो थ्री हंड्रेड टाइम्स में डिवाइड होगा। अब थ्री हंड्रेड टाइम्स जब हमें मिल गया तो definitely three is to four is to five जो आया होगा वो इनके शेयर्स को थ्री हंड्रेड से डिवाइड करने के बाद ही आया होगा। तो वापस शेयर्स के पास जाने के लिए थ्री हंड्रेड से हम मल्टीप्लाई करेंगे। Three hundred into three nine hundred, three hundred into four twelve hundred, three hundred into five fifteen hundred. ये इस प्रकार से हम लोगों ने सभी का आंसर निकाल लिया, लेकिन एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें सिर्फ वही निकालना है जो प्रश्न में पूछा गया है। ए का हिस्सा बताया गया है तो three equal to three hundred into three, it means nine hundred. इसका सॉल्यूशन हम विस्तार से देख सकते हैं। The difference between C and A is in rupees is rupees six hundred and in ratio five minus three is equal to two. Rupees six hundred is three hundred times of two, therefore share of A is equal to three hundred multiply three is equal to nine hundred. इस प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन में हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, ए और बी के बीच का अनुपात थ्री इस टू फोर है और बी और सी के बीच का अनुपात सिक्स इस टू सेवन है। यदि ए का हिस्सा अठारह सौ रुपया है तो बी तथा सी के हिस्सों का योग क्या होगा। इस प्रश्न में सबसे बड़ी, इस प्रश्न को अगर पिछले प्रश्न की तुलना में अगर पिछले प्रश्न से तुलना किया जाए तो हम देखेंगे कि यहाँ पर रेशियो दो सेक्शन में बटा हुआ है। पहला सेक्शन में ए और बी दिया गया है, दूसरे में बी और सी दिया गया है। यहाँ पर ए और बी का ratio three is to four है। इसको हम दूसरी भाषा में ऐसे ही बोल सकते हैं, तीन का रिलेशन चार से है या चार का रिलेशन तीन से है। बी और सी का ratio six is to seven दिया गया है, सिक्स का रिलेशन सेवन से है, सेवन का रिलेशन सिक्स से है। इस क्वेश्चन को मैं अगला हिस्सा में जाने से पहले हमें इन दोनों रेशियो को एक में कन्वर्ट करना होगा। एक में कन्वर्ट करने के लिए इसको प्रैक्टिकल भाषा में ऐसे हम समझ सकते हैं, एक सेक्शन में ए और बी है, दूसरे सेक्शन में बी और सी है, तो ए का रिलेशन बी से या बी का रिलेशन ए से, दूसरे सेक्शन में बी का रिलेशन सी से या सी का रिलेशन बी से। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि दोनों ही सेक्शन में बी कॉमन है, जो ए को भी पहचानता है और सी को भी पहचानता है। तब रेशियो में अगर हम जाएंगे तो तीन के हिसाब से चार, और सॉरी माफ़ कीजिएगा, बी चूँकि कॉमन है तो बी के हिसाब से हम चलेंगे चार के हिसाब से तीन और दूसरे सेक्शन में छः के हिसाब से सात। इसके सोल्यूशन में अगर हम जाएं तो साफ साफ दिखाई दे रहा है ए इस टू बी के नीचे थ्री इस टू फोर लिखा हुआ है, बी इस टू सी के नीचे सिक्स इस टू सेवन लिखा हुआ है। बी दोनों में कॉमन है तो चूँकि ए चार के हिसाब से तीन है, सी छः के हिसाब से सात है, अगर ये बी इधर भी सिक्स होता, लेफ्ट हैंड साइड में भी अगर सिक्स होता तो छः के हिसाब से तीन होता और छः के हिसाब से सात होता, तो आसानी से हम आंसर दे सकते थे three is to six is to seven, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। तो डेफिनेटली दोनों तरफ बी को बराबर करना पड़ेगा और बी को बराबर करने के लिए चार और छः का एलसीएम निकालना पड़ेगा हमको। एलसीएम निकालने के लिए मैं यहाँ एलसीएम का एक शॉर्टकट मेथड आपको बताने जा रहा हूँ। फोर और सिक्स का एलसीएम निकालने के लिए हम फोर और सिक्स में से जो बड़ा डिजिट होगा उसे पिकअप करेंगे। डेफिनेटली बड़ा डिजिट सिक्स है तो सिक्स फोर से पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा है, तो सिक्स का नेक्स्ट मल्टीपल ट्वेल्व होगा जो फोर से पूरा पूरा डिवाइड होगा, तो इसका एलसीएम ट्वेल्व हो गया। अगर ये ट्वेल्व भी फोर से पूरा पूरा डिवाइड नहीं होता तो सिक्स का नेक्स्ट मल्टीपल एटीन हम चेक करते हैं, लेकिन हमारा ट्वेल्व तक यहाँ काम हो चुका है तो आगे हम प्रोसीड कर सकते हैं। तो एक तरफ बी चार की जगह बारह हो गया और दूसरी तरफ बी छः की जगह बारह हो गया। जैसा कि आप देख रहे हैं चार से बारह बनने के लिए इसे थ्री टाइम्स जंप करना पड़ा, तो डेफिनेटली चार के साथ जो तीन लगा हुआ है उसे भी थ्री टाइम्स जंप करना पड़ेगा, थ्री थ्री जा नाइन। दूसरी ओर बी सिक्स से ट्वेल्व हो गया, टू टाइम्स जंप कर गया, तो डेफिनेटली सी को सेवन को भी टू टाइम्स जंप कराना होगा, सेवन टू जा फोर्टीन। अब हमारे पास ट्वेल्व के हिसाब से नाइन भी है और ट्वेल्व के हिसाब से फोर्टीन भी है। अब हम डायरेक्ट बोल सकते हैं A is to B is to C equal to nine is to twelve is to fourteen. अब क्वेश्चन हमारे पास पुराने क्वेश्चन के फॉर्मेट में आ चुका है। हम बोल सकते हैं if A is to B is to C equal to nine is to twelve is to fourteen, then the second sentence जो यहाँ शो कर रहा है आपकी स्क्रीन पर, if share of A equal to eighteen hundred, तो एटीन हंड्रेड वैल्यू हो गया ए का जिसका लोएस्ट फॉर्म है नाइन। नाइन से एटीन हंड्रेड टू टाइम्स में डिवाइड होगा, it means result will be two hundred. So हमारा टू हंड्रेड वो नंबर मिल गया जिनसे ए बी सी के रियल शेयर को डिवाइड करके nine is to twelve is to fourteen लाया गया होगा। तो डेफिनेटली वापस जाने के लिए टू हंड्रेड से नाइन, ट्वेल्व और फोर्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो इनका शेयर हमें मिल जाएगा। लेकिन क्वेश्चन हमारे पास यह है, find the sum of share of B and C.
तो in ratio B plus C sum निकालना है तो B plus C equal to twelve plus fourteen twenty six. So the answer will be two hundred multiply twenty six fifty two hundred. इस क्वेश्चन को भी हम लोग वर्बली कर सकते हैं, बीच में कलम लगाने की आवश्यकता नहीं है। और जो कॉन्सेप्ट यहाँ आपका डेवलप हो रहा है, समय की पाबंदी है, सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस नहीं कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आपके पास जो भी प्रश्न अवेलेबल हैं उनको करने का प्रयास कीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन की ओर मैं ले चल रहा हूँ आपको। Question number four, if A is equal A is 25% of B and B is 20% less than C, if share of C is rupees 3000, find the share of A. यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, परसेंटेज की चर्चा है। परसेंटेज में यहाँ पर कुछ बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ। परसेंटेज और रेशियो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। सपोज 25% मीन्स 25 बाई 100, 25 बाई 100 को लोएस्ट फॉर्म में करेंगे तो 1 बाई 4, 1 बाई 4 को हम वन इस टू फोर के रूप में भी देख सकते हैं। सिमिलरली रेशियो से परसेंटेज में जाने के लिए 1 बाई 4 में 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट 25% आएगा। तो ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है कि रेशियो से डायरेक्ट हम परसेंटेज में जा सकते हैं या परसेंटेज से डायरेक्ट हम रेशियो में आ सकते हैं। इस पर आधारित डेटा इंटरप्रिटेशन में एक सेक्शन में जिसमें प्रश्न प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें से कम से कम एक प्रश्न आपका जरूर रहेगा, जिन्हें विद्यार्थियों को यह कंफ्यूजन होता है कि जब ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि रेशियो से डायरेक्ट परसेंटेज निकालना है तो वो प्रश्न में वैल्यू ढूँढने लगते हैं, value means rupees, KG, litre, so and so. लेकिन परसेंटेज से रेशियो में जाने के लिए या रेशियो से परसेंटेज में जाने के लिए कहीं भी वैल्यू की आवश्यकता नहीं है। सो, विद्यार्थी जब इस प्रकार का प्रश्न देखता है तो उसे लगता है कि यह प्रश्न कहीं कुछ अधूरा तो नहीं है, लेकिन जब वो प्रश्न बिल्कुल सटीक होता है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि रेशियो से डायरेक्ट हम परसेंटेज में आ सकते हैं और परसेंटेज से डायरेक्ट रेशियो में आ सकते हैं। वहीं दूसरी ओर परसेंटेज का डेफिनेशन आपका होता है आउट ऑफ हंड्रेड। जैसे आप किसी को बोलते होंगे, कोई विद्यार्थी नया नया कलम खरीद कर आया, सपोज ये कलम बिल्कुल नया है, तो ये न्यू पेन को हम बोल सकते हैं कि ये पेन हंड्रेड परसेंट नया है क्योंकि अभी इसका इस्तेमाल नहीं हुआ है। सो, इस प्रकार से हम बोल सकते हैं कि जब पेन को हम लिखना शुरू करेंगे तो नेक्स्ट डे इसका वैल्यू हंड्रेड परसेंट नहीं रहेगा, हंड्रेड परसेंट से कम हो जाएगा।
तो हम बोल सकते हैं कि जब ये पेन बिल्कुल नया है तो ये 100 परसेंट है और दूसरे ही दिन ये पेन 100 परसेंट ना कहलाकर 90 परसेंट या 95 परसेंट या 80 परसेंट ही रह जाएगा ये। तो किसी भी आइटम का टोटल वैल्यू 100 होता है और किसी भी आइटम का इनिशियल वैल्यू भी 100 होता है। इस बात को विशेषकर फोकस करेंगे आप। आगे फ्यूचर में अगर मैं आपका क्लास और लेता हूँ तो इस कॉन्सेप्ट का बहुत बड़ा इस्तेमाल होने वाला है, जिससे आने वाले चैप्टर्स में बहुत सारे प्रश्नों को आप वर्बली सोल्व कर पाएंगे। कलम उठाने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी, रफ वर्क करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो किसी भी आइटम का इनिशियल वैल्यू 100 होता है और किसी भी आइटम का टोटल वैल्यू 100 होता है और इसी के हिसाब से जब कोई आइटम किसी आइटम से रिलेट होता है तो डेफिनेटली जब उस आइटम से वो रिलेट हो रहा है तो जहाँ से वो रिलेट हो रहा है वहीं से वो चलना शुरू होगा। तो जिससे रिलेट हो रहा है उसे भी हम 100 परसेंट बोलेंगे। यहाँ पर मैं एक छोटा सा सेंटेंस बोलना चाहूँगा आपको, ये डे टू डे लाइफ में हम लोग इस्तेमाल करते हैं। गंगा हिमालय से निकलती है। तो सारे विद्यार्थी अपने मन में सोचेंगे, गंगा जब हिमालय से निकलती है तो रिलेशन गंगा का हिमालय से बन रहा है, तो डेफिनेटली 100 परसेंट जो डेटा दिया जाएगा वो हिमालय को दिया जाएगा। उसके बाद फिर गंगा या तो बढ़ेगी या तो घटेगी। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर एक और निकल कर सामने आया कि जब भी कोई आइटम किसी आइटम से रिलेट हो तो जहाँ से रिलेट हो रहा है वही उसका इनिशियल है और उसी को हम 100 परसेंट देंगे। जैसे यहाँ पर A is 25 percent of B, A का रिलेशन यहाँ बी से बन रहा है, A is related to B, तो डेफिनेटली परसेंटेज में अगर 100 देना होगा तो बी को हम 100 देंगे तो 100 का 25 परसेंट डेफिनेटली 25 आएगा, तो ए का हो जाएगा 25। अब आसानी से हम बोल सकते हैं twenty A is to B equal to twenty five is to hundred, और इसको अगर लोएस्ट करेंगे तो 25 से 25 भी डिवाइड हो रहा है और 100 भी डिवाइड हो रहा है, तो इसका कॉमन फैक्टर 25 है। 25 is to twenty five one जा 25 एंड 25 फोर जा 100, तो ए और बी का रेशियो होगा वन इज टू फोर। तो इसे भी हम लोग वर्बली रेशियो निकाल सकते हैं। वहीं दूसरी ओर सेकेंड सेंटेंस में लिखा हुआ है B is 20 percent less than C. अब आप बता सकते हैं आसानी से बी सी से रिलेट हो रहा है या सी बी से रिलेट हो रहा है, तो डेफिनेटली आंसर होगा बी सी से रिलेट हो रहा है, तो सी यहाँ पर इनिशियल पॉइंट हो गया और सी को हम यहाँ पर 100 देंगे। जब सी 100 देंगे तो सी से बी 20 परसेंट लेस है, तो 100 का 20 परसेंट ट्वेंटी आएगा और बी को 20 लेस होना है तो बी का वैल्यू 80 होगा। तो ऐसे केस में हमारा बी इज टू सी आएगा 80 इज टू हंड्रेड. 80 और 100 को कॉमन फैक्टर 20 है, जो 80 को भी डिवाइड कर रहा है और 100 को भी डिवाइड कर रहा है, तो 24 जा 80 और 25 जा 100। अब हमारे पास पिछले प्रश्न की तरह यहाँ भी दो सेक्शन है, A is to B, B is to C. तो ए इज टू बी का रेशियो हमारे पास वन इज टू फोर है, बी इज टू सी का रेशियो फोर इज टू वन है। दोनों को एक में कन्वर्ट करने के लिए, एक रिलेशनशिप में लाने के लिए दोनों ही सेक्शन में कॉमन है बी। तो बी एक तरफ फोर है और बी दूसरी तरफ भी फोर है। यहाँ पर चूंकि पहला सेक्शन में वन का रिलेशन फोर से है, दूसरे सेक्शन में फाइव का रिलेशन फोर से है, दोनों फाइव से ही रिलेट हो रहे हैं, तो हम डायरेक्ट बोल सकते हैं A is to B is to C equal to one is to four is to five. अब हमारे पास पिछले प्रश्नों की तरह ए बी सी के शेयर्स का रिलेशनशिप मिनिमम टर्म में one is to four is to five आया। Okay, so the share of C which is given in the question is thirty three thousand और सी का लोएस्ट वैल्यू है फाइव, सो फाइव से थ्री थाउजेंड डिवाइड हो रहा है सिक्स हंड्रेड टाइम्स में, तो सिक्स हंड्रेड वो कॉमन फैक्टर है जिनसे डिवाइड कर कर one is to four is to five लाया गया होगा। और यहाँ हमसे पूछा गया फाइंड शेयर ऑफ ए, तो share of A equal to six hundred into one equal to six hundred. समय की पाबंदी है, क्वेश्चन मैं आज पूरा डिस्कस नहीं कर पाया आपसे, इसके बाद ही बहुत सारे प्रश्न हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, बड़े-बड़े प्रश्न हैं जिनको हम आसानी से सोल्व कर सकते हैं। अब मैं इसी सेंटेंस के साथ अपना क्लास समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्लास पसंद आया होगा और मैं News11 Bharat को धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने मुझे मौका दिया आपके समक्ष प्रस्तुत होने का। Thank you, thank you very much.
News11 सच है तो दिखेगा।